सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल टेक्नोनेट विनोत को सामने बैल आइकन को जरूर दवाईए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोग करें एक नया अपडेट लिखाया हूँ जो की अपरेंटिसी ट्रिपल वन परिक्षा से रिलेटेड है क्योंकि दोस्तों लास्ट टाइम जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें मैंने पूरा परिक्षा का टाइम टेबल आपको बताया था कब से कब तक या क्या करना है तो दोस्तों यहाँ डिजीटी द्वारा फिर से एक बार ट्रिपल वन अप्रेंटिस की परिक्षा का टाइम टेबल को बदला गया है तो इसी के बारे में आज के इस वीडियो में पूरी जानकारी दूँगा पूरे टाइम टेबल के बारे में आपको बताऊंगा कि कौन सी चीज कब तक किन लोगों को कम्प्लीट कर लेनी है तो दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर ना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब पर लिए सामने बैल आइकन को जरूर दबए हमारे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए मैं विनोट को स्वाहा और आप देखने हैं टेकनोनेट विनोट तो चलिए शुरू करता है तो दोस्तों उसके लिए हम आ जाते हैं अप्रेंटिस ट्रिपल वन के नए शेडूल पर तो देखिए आपके सामने शेडूल आ चुका है और यह आपको कहां मिलेगा तो आप से लिखा वार रहा है सेडूल फार ट्रिपल वन एटीस ए आई टीटी इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज पीडिएफ आपके सामने खोल जाएगा अब यहां पर एक्टिविटीज देख लीजे किसको कंप्लीट करनी है कब से कब तक डेट है तो यहां पर मैं बहु जाता है इसकी जो डेट है यह पांच जुलाई 2021 से स्टार्ट हुई थी और अब जो है पांच सेप्टमबर 2021 तक रख दी गई है मतलब इस डेट को और आगे बढ़ा दिया गया अब यहां पर यह तो चीज है कि इस्टेबिलिस्मेंट को करनी है बच्चों को ऑनलाइन इसकी डेट आपको तक आरा दिन का समय दिया जा रहा है यह 16 अक्टूबर 2021 से 27 अक्टूबर 2021 तक आपको हाल्टिका डाउनलोड कर लेना है ऑनलाइन पर इक्षा कब से कब तक होने है यह कौन कराएगा cvt एक्जाम एजनसी कराएगी इसके लिए आपको चार दिन का समय मिला है 28 अक्टूबर 2021 21 से लेके 31 अक्टूबर 2021 तक एक्जाम होने है तो दोस्तो यह एक इंपोर्टन अप्डेट था अप्रेंटिस के बच्चों से रेटेट क्योंकि पिछले टाइम टेबल के इसाब से काफी परिसान हो रहे थे कि कब से कब तक क्या करना है तो दोस्तो यह वीडियो देखेंग और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बुलिएगा दोस्तो आज के लिए इतना है धना है